आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, the cross section of a light pipe is shown in the following figure. हमें एक लाइट पाइप दे रखा है। बेसिकली लाइट पाइप का मतलब होता है ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है। तो ये लाइट पाइप मतलब ऑप्टिकल फाइबर हो गया। हमें ऑप्टिकल फाइबर का कंस्ट्रक्शन हमें दे रखा है, ठीक है। हमें पता है ऑप्टिकल फाइबर में जो अंदर वाला होता है वो डेंसर होता है, बाहर वाला रेयरर होता है, ताकि जो लाइट रे डेंसर से रेयरर में जब भी जाए तो टी आई आर कर जाए, ठीक है। तो inner core of material is material of refractive index 1.68। तो हमें ये जो न्यू टू है अंदर वाला, इसकी वैल्यू दे रखी है 1.68, and the outer covering is a material of refractive index 1.44। तो ये जो बाहर वाला है न्यू वन की वैल्यू 1.44 हमें गिवन है। Find the maximum angle at which the ray can be incident with the axis of pipe, यानी कि इस एक्सिस के साथ हम कितने एंगल पे रे को इंसिडेंट करवा सकते हैं, ठीक है, with the axis of pipe for which the total internal reflection occurs inside the pipe. तो बेसिकली हम लोग चाहते तो यही है कि जो टी आई आर है वो पाइप के अंदर हो जाए, यहाँ पे टी आई आर हो। तो देखो अगर मैं इसको ज़्यादा करूँगा तो ये ऐसा चला जाएगा और बाहर की तरफ निकल जाएगा, मतलब यहाँ पे अवे चला जाएगा। हम इसको एक लिमिट तक ही कर सकते हैं ना। तो हम बता, हम ये पता करना चाहते हैं कि ये कितनी लिमिट है, तो हम पता कर सकते हैं क्रिटिकल एंगल। हम इसे इतना ही एक्सपेंड करेंगे, इतना ही ज़्यादा इसको, अ, मैक्सिमम एंगल के साथ इंसिडेंट करेंगे कि ये क्रिटिकल तक जाए, क्रिटिकल से ऊपर ना जाए, क्रिटिकल से नीचे ना जाए। ओके, तो आई होप इतनी बात सबको समझ में आ रही होगी, क्योंकि अगर मैं इसको इससे ज़्यादा करूँगा ना तो बेसिकली ये ऐसे चला जाएगा जो क्रिटिकल से कम हो जाएगा, ना कि ज़्यादा। क्रिटिकल से ज़्यादा हो तो कोई दिक्कत नहीं होती, पर क्रिटिकल से कम हो जाएगा। इसे बढ़ाऊंगा तो ये कम होता जाएगा। तो मुझे क्या करना है, पहले पता करना है कि थीटा सी की वैल्यू इस क्वेश्चन में है कितनी, राइट। तो हम पता करते हैं थीटा सी की वैल्यू। तो इस क्वेश्चन में हम लोग सॉल्व करते हैं। तो we have sine theta C की वैल्यू होती है nu one by nu two. Nu one होता है रेयरर वाले का, न्यू टू होता है डेंसर वाले का। इसकी वैल्यूज़ है one point four four upon one point six eight, ठीक है। तो इसकी वैल्यू समथिंग अबाउट 0.857 आती है। तो हम इससे बता सकते हैं जो थीटा सी है ये होता है 59 डिग्री। आप लोग इसको कैलकुलेटर्स में चेक कर सकते हैं। तो हमें थीटा सी की वैल्यू पता चल गई। पर अगर हम आई की वैल्यू जो है यहाँ पे जो आई बनेगा उसको 59 डिग्री से ज़्यादा इंसिडेंट करें, कम से कम यहाँ पे कम से कम 59 डिग्री होना चाहिए। तो इस आर की बात करें तो देखो ये जो थीटा सी है ये क्या है, इस जगह पे होने वाला इंसिडेंट एंगल ही तो है। तो यहाँ का incident angle greater than equal to theta C होगा तभी तो टी आई आर होगा। तो अगर मुझे इसको मैक्सिमाइज करना है, इसकी वैल्यू मैं बढ़ाऊंगा तो इस आर की वैल्यू जो है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो मैं देखता हूँ कि यार ये, ये 90 डिग्री है, तो क्लियरली दिख रहा है ये कि ये वाला एंगल इस, इस आई को मैं क्या लिख सकता हूँ, इस आई को लिख सकता हूँ 90 माइनस आर। देखो ये अगर आर है ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा बन जाता है। तो बेसिकली मैं यहाँ लिख सकता हूँ आई की जगह 90 minus R should be greater than equal to 59 degree. यहाँ से सिंपली दिख रहा है R should be less than equal to 31 degree. तो मुझे इतना डेटा मिल गया कि जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है जो यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, यहाँ वाला एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 31 डिग्री से कम ही होना चाहिए। और हमें पता है कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जितना ज़्यादा एंगल ऑफ इंसिडेंस करोगे उतना ही ज़्यादा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी हो जाएगा। तो अब बेसिकली हमारा क्वेश्चन हमारे सामने रखा है, हमें बस अब पता करना है कि कितना एंगल ऑफ इंसिडेंस हम डाल सकते हैं कि ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन इतना हो, ठीक है। तो हमें पता है अब according to, according to Snell's law, Snell's law के हिसाब से हम लोग लिख सकते हैं nu one into sine theta one is equal to nu two into sine theta two. Basically मैं इसको अप्लाई करूंगा इस वाले जगह पे, ओके। ये है थीटा वन मेरा यहाँ पे लिखा हुआ, ये है न्यू वन, ये है न्यू टू, ये है थीटा टू, इस वाले के लिए स्नेल्स लॉ के लिए। तो हमारे पास यहाँ थीटा वन तो एयर है, राइट, बाहर तो कुछ है नहीं, ये ऐसा कुछ सीन है, ओके, अगर किसी को कन्फ्यूजन हो रही हो, ये बाहर वाला है, तो यहाँ एयर है, अंदर हमारे पास कोर वाला पार्ट है, इनर वाला पार्ट। तो इसका जो refractive index है तो वन हो गया इंटू साइन, ये वाला एंगल ही तो हमारा इंसिडेंट एंगल है जो हमें बताना है कि कितना मैक्सिमम जा सकता है, शुड बी इक्वल टू अंदर वाले का refractive index, हमने देखा इसका refractive index था क्वेश्चन में 1.68 इंटू साइन थीटा टू। ये थीटा टू क्या है, नथिंग बट आर। तो मैं बोल सकता हूँ ये आर मैक्स लिख देता हूँ क्योंकि हमें पता करना है ये मैक्सिमम कितना है, तो ये मैक्सिमम तभी होगा जब आर भी मैक्सिमम होगा। तो हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं sine I max is equal to 1.68 into sine 31 degree. Values को पुट करते हैं तो इसकी वैल्यू आती है 0.8652, जहाँ से क्लियरली दिख जाएगा आई मैक्स की वैल्यू है 60 डिग्री।
ठीक है, ये वैल्यूज़ कैलकुलेटर में आपको मिल जाएंगी। तो हमें पता चल गया आई मैक्स की वैल्यू 60 डिग्री है, यानी कि अगर मैं वापस उस क्वेश्चन पे लेकर जाऊं तो उस क्वेश्चन के हिसाब से हमें क्या बताना था, find the maximum angle which which a ray can be incident with the axis of pipe for which T I R occurs inside the pipe. तो हम लोगों ने देख लिया ये जो मैक्सिमम एंगल है ये 60 डिग्री तक ही आ सकता है। तो आई होप सबको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।